न्यूज मीडिया में डिबेट की भूमिकल जादा रहती है। डिबेट को लाखों लोग देखते हैं ताकि उनके सवालों के जवाब उन्हें मिल जाएं। पर डिबेट का मुद्धा ही अगर जनता के सवालों पर ना हो तो आज देखेंगे कि दोनों तरफ के मीडिया गोदी मीडिया और दूसरे मीडिया ने किन मुद्धों पर अपनी डिबेट की और किसने सरकार से सवाल उठाए और असल मुद्धे उठाए। पहले बात करते हैं ND TV के वरिष्ट पत्रकार रवीश कुमार की और जानते हैं उन्होंने अपने डिबेट स्किन मुद्धों पर किये। पहला TRP रेटिंग का खेल और सक्ता का मेल। दूसरा TRP रेटिंग के फंदे में चैनल की गर्दन। तीसरा क्या विरोध का दाइरा सीमित किया जा रहा है। चौथा मास्क ना पहनने पर जुर्माना हैसेत के अधार पर और पांचमा हाथरस सवाल सरकार से निशाना विपक्ष पर। प्राइम टाइन के जरिये सरकार की गेलत नीतियों पर सवाल अकसर उठाते रहते हैं। इस पार भी उन्होंने कहीं एहम मुद्धों पर चर्चा की। उन्होंने अपनी डबेट के जरिये धरना पर दरशनों पर आई कोट के फैसले पर चर्चा की। पर कुछ एहम बातें भी बताई। हमें ये सपष्ट करना होगा कि सार्जुनिक स्थानों पर अनिश्चित काल तक कबजा नहीं किया जा सकता है। केवल निर्धारित शित्रों में ही विरोध प्रदर्शन हो सकते हैं। सार्जिनिक बैटकों पर प्रतिबंद नहीं लगाया जा सकता लेकिन उन्हें निर्धारित शित्रों में ही होना चाहिए निखिल डे बहुत जमाने से इस बात को रिखांकित करते रहे हैं कि हर राज्य में धरना इस्थलों को दूर किया जा रहा है ताकि वो दिखाई न दे सचीवाले और प्रेस की नजर से दूर हो जाए पहले पटना के मुख्य मार्क पर धरना हुआ करता था तो आते जाते शहर के लोग देख लिया करते थे उस रास्ते से मंत्रियों और अधिकारियों का भी आना जाना होता था अब बेली रोड से हटा कर इसे गरदनी बाग में कर दिया गया जहां पर धरना चलता रहता है मगर किसी को फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वहां प्रेस कभी कबार चला गया तो चला गया मंत्रियों और अधिकारियों का उधर से जाना कम होता है अब बात करते हैं न्यूस 24 के वरिष्च पत्र का संदीब चौधरी की और देखते हैं उन्होंने किन मुद्दों पर चर्चा की पहला डियू में 100% कट आफ क्या बच्चों पर अनवश्यक दबाव बनाये जा रहा है दूसरा हाथ रस से करोली तक इतना हाहा कार क्यूं है तीसरा सबसे बड़े आख्थिक संकट को कैसे मात देगा हिंदुस्तान चौथा उतर प्रदेश की लड़ाई हिंदू-मुस्लमान से जातियों पर आई और पांचमा दंगों में विदेशी हाथ का सच कैसे पता चलेगा संदीप अकसर देश में चल रहे मुद्दों पर ही चर्चा करते हैं इस पार भी उनोंने आख्थिक संकट जैसे घंबीर मुद्दों को अपनी चर्चा के जरी उठाया और बीज़पी ने इता से सवाल भी की से होता है वो है महंगाई के दर्व से इस बात से आप भी इंकार नहीं कर सकते जो इंफलेशन का एवरेज ग्रोथ रहा है महंगाई दर का जो एवरेज रहा है वो चार से साड़े चार प्रतिशत रहा है प्रधान मंत्री गरीब कल्यान योजना के तहत असी करोड़ लोगों को अप्रेल दो हजार बीस से मुफ्त का राशन दिया गया है पहाच किलो अनाज या चावल और एक किलो दाल और वो पूरा महीना चला ले उसमें काम और इसको बता रहे हैं कि देश में सब ठीक है तभी तो मैंने कहा दाल रोटी काओ प्रभू के गुनगाओ आर्थिक संकडिक जरूरी मुद्धा है इसके लावा कुछ और मुद्धे भी हैं जिस पर सरकार कम ही चर्चा करती है और गूदी मीडिया भी उन मुद्धों पर कम ही चर्चा करता है क्या इस पर उन्होंने इस मुद्धों पर चच्चा की? आईए देखते हैं, पहले बात करते हैं रिपब्लिक टीवी के पत्रकार अर्नब गूस्वामी की और देखते हैं उन्होंने क्या मुद्धे उठाई पहला हातरस पर हंगामा, संत की हत्या पर शांती क्यों, दूसरा सत्य की ललकार, गिद गैंग की हार, तीसरा टीरपी घोटाले का गुरू निकला तक, चौथा परंबीर सिंग ने किसे बचाने के लिए बोला टीरपी वाला जूट, और पांचवा, साजिश करनों वालों पर क पूछ रहा है कि आखिर मेरे संतों ने क्या गुना किया, जो पाल घर के बाद अब राजस्थान के करोली में एक साधू की निर्मम हत्या हुए, देश पूछ रहा है कि जो गिद गैंग हातरस में जाकर छाती पीट रहा था, वो एक संत की निर्मम हत्या पर सन्नाटे में क् पर यूपी में हुई घटनाओ पर अन्नब का ध्यान क्यों नहीं जाता, उतरपरदेश के दो जिलों, मेरट और बागपत में, दो साथों की लाश मिली, इसके लावा 11 अक्तूबर की है, खबर के मताबिक गॉंडा में एक पुजारी को गूली मारके हत्या का मामला भी सामने आया है, अब अर्नब योगी जी से कुछ सवाल क्यों नहीं करते हैं, खैर अब बात करते हैं, न्यूज 18 के वरिष्ट पत्रक अमीश देवगिन की, आएए देखते हैं उन्होंने किनमदों पर चर्चा की है, पहला हात्रस में हंगामा, बालरमपुर में सननाटा, क्या स्यासी फाइदा देखकर विरोध का अजेंडा, दूसरा, 56 पर असली नकली की लड़ाई, 56 वाला नेता कौन, तीसरा, दंगा प्ल आई, दंगी की साजिश पर आई, हात्रस पहाना, दंगा था फैलाना, अमीश ने आर्थिक संकर्ट जैसे मुद्दों नहीं उठाए पर जो मुद्दे उठाए वे विविपक्ष पर ही सवाल खड़े कर रहे थे ना कि सरकार पर, राहुल गांदी ने एक बहुत बड़ा द कि राहुल गांधी असली 56 इंच वाले देता है देश में भाईया, यानि सियासी लड़ाई अब 56 इंच पर आ गई है, हाला कि नोट बंदी, GST, किसान और कश्मीर से चौकिदार चौर है तक हर बार कॉंग्रेस और राहुल गांधी को सियासी तोर पर मुँ की कई बार खान हानी पड़ी है, हाथ रस पर भी जमकर सियासत दो दो हाथ हो रहा है, लेकिन वहां दंगे की साजिश का खुलासा हो गया, कॉंग्रेस भी बैक फुट पर अब नजर आ रही है, खेर हमारे मीडिया को पक्षपाती नहीं होना चाहिए, मीडिया एक सुतंतर अधारा है, पर सवाल उठने लगे है, ब्योरो रिपोर्ट, पंजाब रूरे टीवी